बीजेपी विधायक टी राजवा ने AIMIM नेता अकबर उद्दीन ओवेसी को मुस्लिम समाज के लिए खतरनाग बताया है साथ ही उन्होंने ओवेसी को फरजी मुसल्मान भी बताया ग्वालेर की पिछोर विधान समा में रानी अवंती का बाई की जयनती पर लोधी समाज के कारिक्रम में शामिल होने पहुँचे तेलंगाना बीजेपी के नेता टी राजा ने AIMIM नेता अकबर उद्दीन ओवेसी पर बड़ा हमला बोला है उन्होंने कहा कि ओवेसी वास्तों में एक फरजी मुसल्मान है और उनका इसलाम से कोई लेना देना नहीं है असल बात यह है कि वह एक बिजनेस मैन है जिसका काम दलाली करना है टी राजा ने आरोप लगाते हुए कहा कि अकबर उद्दीन ओवेसी जहां मुसलिम समाज के लोगों की जनसंख्या है उस छेतर में राजनितिक दलाली करते हैं और पैसे लेते हैं उन्होंने यह भी कहा कि यह बात मुसल्मान के लिए ठीक नहीं है और यह सभी मुसलिम समाज के लिए घातक है और वो एक दुब्लिकेट मुसल्मान है कभी मुसल्मानों का उसने भला नहीं सोचा वो खुद का भला सोचा है कहीं पर भी चुना होते हैं, वह जाता है, ब्लैक मिल करता है, पैसा कमाता है और सबसे बड़ा अगर कोई मुसल्मानों का अगर दुश्मन कोई है, तो वह है OAC आप देख रहे हैं, डखल न्यूल